हेलो फ्रेंड्स, तो हम देख रहे थे अपना चैप्टर drying pharmaceutical engineering की Unit-3rd का। तो drying में हम ऑलमोस्ट सारा कुछ Cover कर चुके थे। तो आज से हम drying में स्टार्ट कर रहे हैं ड्रायर्स। तो ड्रायर्स वो इक्विपमेंट या डिवाइसेस हैं जिनको हम क्या करते हैं drying प्रोसेस में यूज करते हैं, मतलब drying प्रोसेस करने के लिए। ठीक है फ्रेंड, तो आज हम drying में दो Topic Cover करेंगे। पहला हमारा होगा tray dryer, दूसरा हमारा है Drum dryer. तो फ्रेंड दोनों के दोनों ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं और ये फाइव फाइव मार्क्स में दोनों पूछ लिए जाते हैं। इसके बाद जो हमारा Drum dryer है, इसको पढ़ने में आपको इंटरेस्ट भी बहुत आएगा और आपको अच्छा भी लगेगा। तो फ्रेंड्स आप वीडियो को पूरा देखते रहिए शुरू से एंड तक, आपको पूरी वीडियो अच्छे से समझ आ जाएगी और आप ये समझिए कि आज आपके एग्जाम के लिए ये दोनों Topic complete हो जाएंगे, आप जाके सीधे ये एग्जाम में लिख सकते हैं। तो चलिए पहले हम समझते हैं ट्रेम, tray dryer. तो tray dryer का हम जो हमारा प्रिंसिपल है इसको हम समझने से पहले हम इसका कंस्ट्रक्शन और वर्किंग समझते हैं। इससे क्या होगा, आपको ये बहुत ही ज़्यादा इजी लगेगा। तो कंस्ट्रक्शन में हमारा होता क्या है, आप डायग्राम से देख सकते हैं कि एक हमारा चैम्बर टाइप पूरा होता है। तो it consist of rectangular chamber whose wall are insulated. अब ये हमारा हीटिंग चैम्बर है, इसलिए इसकी जो वॉल्स हैं वो इंसुलेटेड हैं, जिससे हमारी जो हीट इसके अंदर प्रोड्यूस होगी वो हमारी बाहर ना निकले। सिंपल है फ्रेंड। इसके बाद हमारा जो प्लेस्ड होता है हीटिंग चैम्बर, इसके अंदर हमारी ये कुछ ट्रे प्रेजेंट होती हैं और ये ट्रे होती हैं, इनमें हम क्या करते हैं, अपना जो मटेरियल रखते हैं जिसे हमें ड्राई करना है। यहाँ तक आप समझ गए। इसके बाद क्या है कि dryer में एक हमारा फ़ैन फिट होता है। फ़ैन क्या करता है कि हम इसमें एयर का यूज करते हैं ड्राई प्रोसेस के लिए। तो जो इसमें एयर हमारी आती है उसको सर्कुलेट करने के लिए पूरे इसके अंदर हमारा यहाँ पे एक फ़ैन लगा होता है, जो फ़ैन इस एयर को पूरे में सर्कुलेट करता है। इसके बाद इसमें कुछ हमारे डायरेक्शन वेंस भी होते हैं। अब ये भी सोचने की बात है कि एयर है वो तो सर्कुलेट होगी तो किधर भी जा सकती है ना, वो उसका कोई वो तो है नहीं। तो उसके लिए यहाँ पे हमारे लगे होते हैं डायरेक्टर वेंस। जैसे यहाँ देखिए, तो अगर यहाँ से एयर हमारी आई, इसने सर्कुलेट किया, ये ऊपर भेजेगी, ऊपर से ये डायरेक्ट भी तो इधर जा सकती थी, लेकिन यहाँ पे हमारे लगे हैं डायरेक्टेड वेंस। वो क्या करेंगे, इसको इसी दिशा में भेजेंगे। तो हमारा यहाँ पे जो हमारा एयर का फ्लो होता है वो होता है टर्बुलेंट। ऐसे आप देख सकते हैं एक टर्बुलेंट फ्लो में हमारा हो रहा है, ये हमारा सांप की तरह। तो ये हमारा यहाँ पे सिंपल हो गया। इसके बाद इसकी वर्किंग समझते हैं क्या है। एक इसमें हमारा एयर इनलेट होता है, यहाँ से हमारी एयर अंदर आएगी। एक हमारा एयर आउटलेट होता है, फिर यहाँ पे हमारी ट्रे होती है, ये हमारा हीटर होता है। अब इसकी वर्किंग क्या कहती है कि when we put wet solid is loaded into tray. सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो हमारी ये ट्रे हैं इनके अंदर हम क्या करते हैं, जो हमारा सॉलिड वेट सॉलिड है, मतलब गीला सॉलिड है जिसको हमें ड्राई करना है, उसको हम इनके अंदर पुट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ से हम फ्रेश एयर को पास करते हैं यहाँ से। इसके बाद ये हीटर यहाँ पे देखिए लाइन है, तो इस हीटर को जो हमारी फ्रेश एयर है वो क्रॉस करेगी, और जैसे इस हीटर को क्रॉस करेगी तो हमारी एयर गर्म हो जाएगी। अब गर्म एयर यहाँ पे पहुँची, इसके बाद गर्म एयर यहाँ आती है तो हमारा ये फैन जो है वो फैन इसको सर्कुलेट करेगा। तो फैन क्या करेगा, इसको सर्कुलेट करेगा और हमारे यहाँ से जो एयर आई इधर और सर्कुलेट करेगा। इसके बाद जो हमारे डायरेक्शन वाला है इसको डायरेक्शन देंगे। तो हमारा यहाँ पे क्या हुआ, फाइनली एयर हमारी इंट्रोड्यूस हो गई, हीट हो गई हीटर के द्वारा, फैन के द्वारा सर्कुलेट होने लग गई है। और हमारा यहाँ पे क्या फ्लो हो रहा है, टर्बुलेंट फ्लो हो रहा है। और टर्बुलेंट फ्लो की वजह से क्या है कि यहाँ पे थोड़ा वेपर प्रेशर वो है डिक्रीज हो जाता है, क्योंकि वेपर प्रेशर थोड़ा टर्बुलेंट फ्लो की वजह से डिक्रीज होता है, जिस वजह से क्या होता है हमारा जो हीट यहाँ पे है वो जल्दी हीट होने लगेगा। एटमॉस्फेरिक प्रेशर में वेपर प्रेशर कम हो गया इसके अंदर, तो हमारी जो हीट है वो जल्दी थोड़ा होने लगेगा। और क्या करेगा, हमारी जो एयर है उसकी थिकनेस जो है उसको थोड़ा कम कर देगी, रिड्यूस कर देगी, क्योंकि यहाँ पे हमारी ये एयर कट कट के जा रही है, आप देखें सिंपल लैंग्वेज में तो ठीक है। इसके बाद हमारे यहाँ तक हो गई। अब हमारी मेन वर्किंग शुरू होती है। अब क्या करेगा, जो वाटर है वो हमारा एयर के द्वारा पिकड अप हो जाएगा, मतलब एयर क्या करेगी, इस पानी को उठाएगी। यहाँ से जो हमारा ये एयर बह रही है वो क्या करेगी, इस पानी को उठाएगी। क्यों उठाएगी, क्योंकि ये एयर जो है हमने पढ़ा था कि हमारा ईएमसी में जब हम जहाँ पे हमारे मॉइस्चर ज़्यादा होते हैं उस जगह से हमारे कम मॉइस्चर वाली जगह पे हमारे जो है मॉइस्चर मूव करते हैं। अब हम यहाँ पे जानते हैं कि हमारी एयर तो जो एयर यहाँ से निकल रही है वो तो गर्म है, मतलब उसके अंदर हमारे मॉइस्चर कंटेंट नहीं है, ड्राई एयर है। तो हमारे यहाँ से जो भी ये मॉइस्चर जो हमारे यहाँ से कंपाउंड जो मॉइस्चर मूव करेंगे वो हमारे मोस्टली एयर की तरफ मूव करेंगे, सिंपल है ना। तो एयर की तरफ हमारे जो मूव करते हैं। इसके बाद इसमें कैपिलरी वाली एक्शन लगती है। कैपिलरी एक्शन के द्वारा हमने क्या पढ़ा था कि हमारे जो वॉइड्स होते हैं, जैसे कोई हमारा ये सॉलिड है अगर, तो इसके अंदर हल्के हल्के ये वॉइड्स से लगे होते हैं। अब जब हमारे इसमें हम हीट प्रोवाइड करते हैं, गर्म होते हैं, तो हमारे जो वाटर मॉलिक्यूल हैं वॉइड्स के द्वारा हमारे ऊपर निकल जाते हैं, इन वॉइड्स के द्वारा। जैसे कुछ नीचे के सरफेस पूरा है तो वो इन वॉइड्स के द्वारा हमारा वो वाटर में एवेपोरेट होंगे ऊपर, और ऊपर हमारी क्या है एयर, तो इस एयर में ये हमारे मॉलिक्यूल्स हैं वो इस एयर के अंदर हमारे आ जाएंगे और हमारी ये एयर आगे लेके इसको चल देगी। ये हमारे यहाँ पे सिंपल प्रोसेस हो रही है। इसके बाद ये जो हमारा इवेंट जो हमारा चला, ये हमने क्या है सिंगल पास किया। पहले हमने एयर सिंगल पास की, अब सिंगल पास की वजह से जो एयर है उसके बाद इसके पास टाइम कम है, मतलब थोड़ी देर के लिए सॉलिड से टच हुई है, तो हमारा टाइम कम है, जिस वजह से क्या हुआ हमारा जो drying प्रोसेस है बहुत ही कम होगी, मतलब पहले इसमें कम होती है हमारे सिंगल पास में, तो हमारी ये जो एयर है वो दोबारा हम इसमें सर्कुलेट कर देते हैं, रीसर्कुलेटेड। तो हमारे यहाँ पे 80 से 90% जो एयर हमने इसमें डाली थी वो हमारी फिर से रिसर्कुलेट हो जाती है, यहाँ से दोबारा हमारी चलने लगती है वापस। और जो हमारी मॉइस्ट एयर है, मतलब जो हमारी एब्जॉर्ब कर चुकी है वाटर को, वो हमारे यहाँ से आउट हो जाती है 8 से 10% एयर करीब, और हमें 100% एयर दोबारा करने के लिए हम 8 से 10% न्यू एयर यहाँ पे एंटर करा देते हैं। तो ये सारी प्रोसेस जो हमारी है वो हमारी साइमल्टेनियसली चलती है, मतलब एक साथ सारी की सारी चलती रहती है। ठीक है फ्रेंड, इसके बाद हमारे जो आउटलेट हो गया, मॉइस्चर हमारा यहाँ से निकल जाता है, सिंपल है। अब इसको यूनिफॉर्म, मतलब यूनिफॉर्म फ्लो में एयर फ्लो करते हैं, जिस वजह से जो हमारी हीटिंग प्रोसेस है वो भी यूनिफॉर्म हो। जैसे हमने यहाँ से यूनिफॉर्म, जैसे हम आप ये समझिए कि आप एक एक मिनट में आप 100 ग्राम एयर दे रहे हैं यहाँ पे, तो अगली एक मिनट में भी आप 100 ग्राम ही एयर दें, फिर तीसरी एक मिनट में भी आप 100 ग्राम ही एयर दें। तो हम यहाँ पे एयर यूनिफॉर्म दे रहे हैं, हीटिंग यूनिफॉर्म दे रहे हैं, जिस वजह से क्या होगा, मतलब एक लैम है तो हमारी जहाँ हीटिंग प्रोसेस है वो भी यूनिफॉर्म ही चलेगी। मतलब अगर हमारे मटेरियल सूखने में, कोई मटेरियल सूखने में एक मिनट लगता है तो आगे का भी मटेरियल सूखने में एक ही मिनट लगेगा, क्योंकि हमारी क्या चल रही है, यूनिफॉर्म फ्लो में चल रही है। ये हमारा सिंपल यहाँ पे क्या है, प्रोसेस है वर्किंग की। इसके बाद जब हमारा फाइनली कोई कंपाउंड है वो जो हमने रखा है वो हमारा जैसे ही ड्राई हो जाएगा, हम इन ट्रे को बाहर निकाल लेंगे और डंपिंग यार्ड में ले जाके उस ट्रे से हम जो कंपाउंड है इसको हम बाहर निकाल लेंगे। ये हमारा सिंपल है, ठीक है। अब यहाँ पे हम देखते हैं प्रिंसिपल इसका। यहाँ तक हम समझ गए, वर्किंग बहुत ही सिंपल थी, आप समझ गए होंगे। अब इसमें क्या हो रहा है कि hot air is continuously circulated. Tray dryer है उसमें हॉट एयर, जहाँ में जो हमारी हॉट एयर है वो कंटिन्यूसली सर्कुलेटेड हो रही है। हॉट एयर हुई किससे थी, हमारे हीटर को पास करके। इसके बाद ये क्या करेगी, to force convection heating take place. मतलब इसके अंदर क्या है, कन्वेक्शन प्रोसेस टेक प्लेस ले रही। कन्वेक्शन क्या होती, आपने देखा कि एयर में हमारे मॉइस्चर आ रहे हैं। मॉइस्चर पहले क्या करेंगे, तो एक आगे वाले को हीट देगा, वो आगे वाले को हीट देगा और वो आगे डायरेक्ट जाके ऊपर चले जाएंगे। आप समझिए क्या था, आप ऐसे समझिए कि जैसे ये हमारा है तो कन्वेक्शन में क्या था कि ये हमारा मटेरियल जैसे गर्म हुआ तो ये क्या करेगा, यहाँ चला जाएगा और नीचे वाला यहाँ जाएगा, ठंडा था वो वापस आ गया, फिर ये गर्म होगा ये भी हमारा ऊपर चला जाएगा और जो इसके ऊपर का पार्टिकल था वो हमारा नीचे आ जाएगा। यही यहाँ पे हो रहा है, गर्म हो रहे हैं तो जो हमारा जो सॉलिड है, बेड सॉलिड है, उसका जो ऊपर का मॉइस्चर है वो हमारा चला जाता है, फिर नीचे वाले जो ठंडे हैं वो ऊपर आ जाते हैं, फिर वो ऊपर मॉइस्चर चले जाते हैं, फिर वो अगले आ जाते हैं ठंडे वाले, फिर वो हमारे गर्म होकर मॉइस्चर बन के ऊपर चले जाते हैं। ये हमारी सिंपल प्रोसेस यहाँ चल रही है, कन्वेक्शन प्रोसेस। इसके बाद हमारे जो मॉइस्चर है वो कंटिन्यूसली हमारा क्या होता है, बाहर निकलता रहता है, रिमूव होता रहता है, हमारा सॉलिड ड्राई होता रहता है। और ये हमारे मॉइस्ट एयर भी साथ के साथ रिमूव होती रहती है और मॉइस्ट एयर ही क्या करती है, हमारे मॉइस्चर को बाहर निकालती है। ये हमारा tray Dryer था। अब इसके हम कुछ एडवांटेज यूजेस देख लेते हैं। तो यूजेस क्या है कि इसमें हम स्टिकी मटेरियल को भी कर सकते हैं, प्लास्टिक सबस्टांस जो होते हैं उनको भी, ग्रैनुअल्स को भी कर सकते हैं, क्रिस्टलाइन, पेस्टिसाइड, पेस्टिसाइड, सभी को हम कर सकते हैं इसमें। इसके बाद क्योंकि इसमें हॉट एयर का यूज़ कर रहे हैं ना, तो इसमें कोई पिघलने विघलने का खतरा ज़्यादा नहीं है। इसके बाद इसमें क्रूड ड्राई वगैरह कर सकते हैं, केमिकल, पाउडर्स, टैबलेट, ग्रैनुअल्स, इन सबको भी कर सकते हैं। और जब हम पाउडर, टैबलेट, ग्रैनुअल्स करते हैं तो यहाँ पे लिखा है कि इसमें हम क्या करते हैं, इनको हम तब तक करते हैं जब तक हमें, मतलब जितना इनको सुखाना है उतना हमें प्रोडक्ट ना मिल जाए, तब तक हम इसको करते रहते हैं। एडवांटेज क्या है कि इसमें हैंडलिंग ऑफ मटेरियल, मतलब जो लोडिंग अनलोडिंग ये सब है ना, ये इसमें कोई भी हमारा नुकसान नहीं होता। जैसे अगर हमने इसमें एक किलो कोई भी सॉलिड मटेरियल रखा है तो इसमें सिर्फ मॉइस्चर कंटेंट रिमूव होगा, बाकी हमारा जो भी मटेरियल है वो हमें प्योर मिलेगा, मतलब सुरक्षित, सेफ।
इसके बाद इसमें operated batch wise, batch wise से हम क्या समझते हैं, यहाँ पे देखिए वन टू थ्री फोर, एक तरह से बैच वाइज है। तो इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे कभी कभी प्रोडक्ट भी अलग अलग कर सकते हैं, दो तीन, मतलब सेपरेशन है हमारे पास कि हम इसमें बहुत सारे काम कर सकते हैं एक साथ। ये हमारा हो गया बैच वाइज। फिर इसमें valuable product can be handle efficiently. अब इसमें हमारा कोई भी लॉस नहीं होता, विदाउट लॉस है। इसमें जो भी वैल्यूएबल प्रोडक्ट हैं जिनकी वैल्यू ज़्यादा होती है उनको भी हम इसमें यूज़ कर सकते हैं। Disadvantages क्या है कि इसमें हमारी मोर लेबर चाहिए। लेबर मोर क्यों चाहिए, ज़्यादा लोग क्यों चाहिए, क्योंकि हम इसमें हेड लोड करेंगे उसके लिए हमें कुछ लोग चाहिए, फिर हम इसको अनलोड करेंगे उसके लिए हमें ऐसे लोग चाहिए। तो इन सब में क्या है, लोग ज़्यादा हो जाएंगे, लोग ज़्यादा हो जाएंगे, इस वजह से हमारे क्या है रुपये भी ज़्यादा हो जाएंगे और इसमें थोड़ा टाइम भी लगता है कंज्यूम होने में। और इसको जब हम इंडस्ट्री वगैरह में यूज़ करते हैं तो यहाँ पे हम छोटा ले रहे हैं चार प्लेट वाला, वहाँ पे हम बड़ा ले सकते हैं, इसमें और ज़्यादा भी प्लेट होंगी। तो ये इसका है। तो अब हम दूसरा अपना देखते हैं, दूसरा हमारा है Drum dryer. तो इसमें भी हम सेम यही करते हैं, पहले हम इसका कंस्ट्रक्शन समझते हैं, वर्किंग, फिर हम इसका प्रिंसिपल समझते हैं, ईजी आपको रहेगा। तो कंस्ट्रक्शन में क्या होता है कि एक ड्रम होता है हमारा, एक होलो ड्रम होता है, मतलब खाली ड्रम, बीच से हमारा खाली ड्रम होता है, उसमें क्या होता है, और एक हमारे है ये फीड पैन, इसमें हमारा लिक्विड, तो इसमें हम लिक्विड को यूज़ करते हैं, लिक्विड को हम सॉलिड बना रहे हैं, उसको ड्राई कर रहे हैं। इसके बाद एक यहाँ पे हमारा स्प्रेडर है और एक हमारा यहाँ डॉक्टर नाइफ है। डॉक्टर नाइफ क्या करती है, कट करती है जो प्रोडक्ट हमारा सूख जाता है उसको। इसके बाद ये हमारी लिक्विड फिल्म ऊपर बनती जाती है। तो ये हमारी चीज़ें थी कंस्ट्रक्शन में, यहाँ पे लिखी हुई है। फिर कंस्ट्रक्शन में इसका डायमीटर जो हमारा ड्रम है उसका 0.6 से 3 मीटर करीब डायग्राम डायमीटर होता है और लेंथ लंबाई इसकी 0.6 से 4 मीटर तक इसकी लंबाई होती है। और इसका जो ऊपर का सरफेस है, एक्सटर्नली सरफेस है, वो हमारा होता है स्मूथी पॉलिश। मतलब आप समझिए कि आपने प्रेस होती है हर घर में, तो प्रेस के नीचे का जो सरफेस होता है, ये प्रेस है उसके नीचे का जो सरफेस है उसी की तरह इसका सरफेस होता है स्मूथी पॉलिश। इसके बाद ये हमारा थोड़ा सा इसमें डिब्बी होता है। अब हम यहाँ पे ये हम समझ गए क्या होता है। एक इसमें और चीज़ होती है, वो हमारा है स्टोरेज बिन। इसको हम बोलते हैं जो हमारा ड्राई प्रोडक्ट को कवर रिसीव करने के लिए यहाँ पे हमारा लगा होता है। यहाँ तक हो गया। अब हम इसकी वर्किंग समझते हैं। वर्किंग में क्या है, आप पहले ये समझिए कि जैसे आप मान लीजिए कि ये हमारा एक ड्रम है, ये मैंने यहाँ टेप ले रखी है और ये हमारा क्या है, होलो, मतलब पूरी देख सकते हैं खुली हुई है। तो इसमें क्या है कि वहाँ पे हम इसमें स्टीम भर देते हैं। अब स्टीम जब इसमें भर देंगे तो ये हमारा पूरा गर्म हो जाएगा और ये अंदर से गर्म होगा तो इसके बाहर का जो मटेरियल है ये भी तो गर्म हो गया। तो यही हमारा ड्रम है ताकि ये बाहर का पूरा का पूरा मटेरियल गर्म हो जाता है। ठीक है फ्रेंड। और ये हमारा सरफेस ये है, वो जो इसका सरफेस है वो हमारा प्रेस की तरह होता है, स्मूथी सरफेस। अब इसकी हम वर्किंग समझते हैं। वर्किंग क्या होती है कि सबसे पहले हमने स्टीम पास की, मतलब जो हमारा ये ड्रम है, आप ऐसे समझिए इस ड्रम में हमने क्या किया, सबसे पहले हमने इस ड्रम में स्टीम पास की। अब स्टीम पास कर दी तो क्या हो गया कि ये हमारा जो ड्रम है ये पूरा का पूरा गर्म हो जाएगा, गर्म हो गया। इसके बाद इसमें रोटेशन हम लगा देंगे। रोटेशन कैसे शुरू कर देंगे, तो रोटेशन हमारी एक मिनट में कम से कम एक से लेकर दस राउंड तक ये हमारा रोटेट कर सकता है।
यानी कि जैसे ये है तो हम समझ लेते हैं कि ये हमारा एक ड्रम है, वो हमारा फीड पैन है जिसमें हमारे फीड भरी हुई है। ये हमारा इतना डिप है, इतना डिप होता है आधा, तो ये हमारा एक मिनट में एक से लेके दस, मतलब ऐसे पूरे राउंड ये हमारा एक से लेके दस बना सकता, दस राउंड लगा सकता है सिर्फ एक मिनट के अंदर, मतलब बहुत ज़्यादा फास्ट हो गया। इसके बाद ये हमारा एक से दस लगा था। फिर this liquid material present in the feed pan, जो हमारा लिक्विड फीड पैन में प्रेजेंट होता है वो क्या करता है, इसके ऊपर चिपक के और एक फिल्म सी बनाता है। फिल्म सी कैसे, यहाँ पे देखिए, जैसे हमारा ये इसमें चला, जब ये ऐसे चलेगा तो इस लिक्विड को अपने साथ थोड़ा ये ऊपर लेके चलेगा, ऐसे अपने साथ लेके चलेगा ऊपर। तो क्या कर रहा है, यहाँ पे एक पतली सी फिल्म बना रहा है। जहाँ हमारा एक लगा होता है स्प्रेडर, जो हमने यहाँ देखा था, स्प्रेडर क्या करेगा, इसको पतला कर देगा, मतलब ज़्यादा मोटी लेयर ना बने। तो ये हमारे इसके लिए थी थिक लेयर के लिए। तो यहाँ पे हमारी हो गई थिन लेयर एक्सटर्नल सरफेस के लिए, हमारी थिन लेयर बनती है एक्सटर्नल सरफेस में। उसके बाद क्या होता है कि the material completely dry during its journey in slightly less than one rotation. अब यहाँ पे आप समझिए कि यहाँ पे हमारा मटेरियल एक राउंड complete होने से पहले ही हमारा मटेरियल सूख जाता है। मतलब आप समझिए कि एक मिनट में हमारे एक से दस, दस राउंड लग रहे हैं, तो अगर साठ सेकंड में एक से दस राउंड लग रहे हैं तो छः से, दस सेकंड में हमारा एक राउंड लग रहा है, और उससे पहले ही हमारा ये मटेरियल क्या करता है, ड्राई। इसका मतलब आप यहाँ समझ सकते हैं कि हमारा मटेरियल दस से बीस सेकंड के अंदर हमारा जो कम्प्लीटली ड्राई हो जाता है मटेरियल। इसके बाद यहाँ हमारा जैसे ये चला, यहाँ से हमारी थिन फिल्म बनी यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे हमारे क्या है, ड्राई हो गया, और यहाँ हमारा है डॉक्टर नाइफ। ये क्या करता है, इसको कट करके और इसके अंदर हमारे क्या हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं। ये हमारा सिंपल है नाइफ के द्वारा स्टोरेज बैन में। अब हम इसको एक एग्जाम्पल की हेल्प से समझते हैं कैसे ये होता है। तो सिंपली आप लोगों ने मैरिज वगैरह में डोसा बनते हुए ज़रूर देखा होगा। तो डोसा बनता है, उसमें होता क्या है कि हमारा एक प्लेन सरफेस होता है, मतलब जिसको हम बोलते हैं तवा, और एक हमारा होता है गीला बैटर, मतलब ड्राई वो बैट बैटर होता है, आपने देखा होगा ऐसे करके पूरा घोल टाइप होता है। उसको जब हम उस तवे पे लगाते हैं तो कोई भी हम एक चीज़ देखते हैं कि जब हम किसी पे गर्म हीट अप्लाई करते हैं तो वो पिघलती और है, लेकिन यहाँ पे हुआ क्या कि जब हमने इसको बैटर को भी यहाँ पे हमने लगाया तो वो गीला था, लेकिन वो क्या बन गया, एक सॉलिड फॉर्म में हमारी फिल्म की तरह बन जाता है। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि इसमें हमारी लगती है Drying प्रोसेस। मतलब जब हमने वो बैटर इसमें लगाया तो बैटर हमारा दाल वगैरह से मिलके बना था। जब हमने इसमें लगाया तो हुआ क्या कि उसके अंदर जितना मॉइस्चर था, मतलब वाटर कंटेंट जितना था, वो पूरा का पूरा हमारा रिमूव हो जाता है, और मेन हमारा सॉलिड सॉलिड जो था वो हमारा बचता है एज अ फिल्म की तरह, क्योंकि हम उसको एक हेल्प से, कछली वगैरह की हेल्प से हम ऐसे कर देते प्लेन, और बाद में सूखने के बाद हम उसको छुटा लेते हैं। वही यहाँ पे हो रहा है कि dryer ने क्या किया, इसमें गया तो इसने यहाँ से बैटर ऊपर ले लिया, यहाँ पे हमारा ये बैटर ऊपर ले लिया और यहाँ तक हमारी लिक्विड फिल्म बनी, और यहाँ पे जाते जाते हमारा सूख जाता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गर्म होता है। और यहाँ पे हमारी डॉक्टर नाइफ के द्वारा हम इसको कट करते रहते हैं और हमारे जितना सॉलिड मटेरियल वो यहाँ बाहर निकलता रहता है। ये सिंपल हमारी इसकी वर्किंग थी। प्रिंसिपल में भी यही हमारा बताया गया है कि heated hollow metal drum rotated on its long लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस, मतलब लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस पे जो हमारा रोटेट करता है, जो क्या करता है पार्शियली डिप होता है इसके अंदर, जिससे हमारा सॉल्यूशन यहाँ ऊपर आता रहता है। फिर हमारा सॉल्यूशन क्या करता है, फिल्म ऑन द सरफेस, इसके ऊपर एक फिल्म बनाता है, यहाँ सॉल्यूशन हमारा फिल्म बनाता है, थिन फिल्म बनाता है, और एक हमारा सूटेबल नाइफ है वो इसको कट करता रहता है ड्राई फिल्म को, और हमारा यहाँ ड्राई मटेरियल हमको मिल जाता है। अब हम इसके कुछ यूजेज देख लेते हैं क्या है। एक हमारे यहाँ लास्ट पॉइंट क्या है कि the time of contact of material with hot metal is zero से सिक्स टू फिफ्टीन सेकेंड, मतलब छः से पंद्रह सेकेंड के अंदर हमारी जो फिल्म बन जाती है। इसलिए जो हमारे ये जो processing condition such as film thickness है, और ये हमारी क्या है, बहुत अच्छे से हमको कंट्रोल करनी पड़ती हैं, क्योंकि अगर हम थोड़ा सा भी मतलब टाइम कंट्रोल ना करें, ये ना करें तो थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। इसके बाद हम यूजेज देखते हैं क्या है, तो ये हमारा Drying सॉल्यूशन के लिए यूज़ होता है, स्लरीज होते हैं, सस्पेंशन वगैरह, क्योंकि ये लिक्विड सॉल्यूशन के लिए यूज़ होता है तो सस्पेंशन आ गए इसमें हमारे एमल्स, ये सारी चीज़ इसमें कर सकते हैं, जैसे मिल्क प्रोडक्ट को कर सकते हैं, स्टार्च कर सकते हैं, सस्पेंशन, इतने सारे हैं, आप चार पाँच याद कर लेना बहुत होंगे। जैसे मिल्क प्रोडक्ट, जिंक ऑक्साइड के सस्पेंशन हो गया, सस्पेंशन ऑफ काइलिन हो गया, फिर ईस्ट हो गया, एंटीबायोटिक्स हो गए हमारे, इंसेक्टिसाइड, डीडीटी हो गए, इन सबको। एडवांटेज क्या है कि इसमें हमारा टाइम बहुत कम लगता है, फ्यू सेकंड लगते हैं, इसलिए हम इसमें हम हीट मटेरियल सेंसिटिव होते हैं उनको हम बहुत अच्छे से ड्राई कर सकते हैं। हीट मटेरियल सेंसिटिव क्या होते हैं, हीट सेंसिटिव जो ज़्यादा देर हीट पे ख़राब हो जाते हैं, तो इसमें तो हमारी कुछ सेकंड लग रही हैं तो ख़राब होगा ही नहीं मटेरियल। इसके बाद जो प्रोडक्ट है वो हमें बिल्कुल ही सूखा हुआ मिलता है, मतलब कम्प्लीटली ड्राई हमको इसमें प्रोडक्ट मिलता है। इसके कुछ disadvantages क्या हैं कि इसमें हमें जो कॉस्ट है वो थोड़ी स्प्रे dryer से ज़्यादा होती है। स्प्रे dryer को हम आगे पढ़ेंगे मेंटेनेंस कॉस्ट। इसके बाद जो हमें इसमें ऑपरेटर चाहिए जो इस मशीन को चलाएगा वो बहुत ही ज़्यादा स्किल्ड होना चाहिए, क्योंकि आप देख रहे हैं बहुत ही कम टाइम लगता है, तो हमें मतलब इसमें कंट्रोल फीड रेट, जो फीड रेट है जितना हम इसमें फीड प्रोवाइड करेंगे वो भी कंट्रोल में होनी चाहिए, फिल्म की थिकनेस बननी चाहिए वो भी कंट्रोल में होनी चाहिए, और स्पीड ऑफ रोटेशन जो हमारा ड्रम रोटेट कर रहा है वो भी हमारे कंट्रोल में होना चाहिए, और कितना टेम्परेचर स्टीम में प्रोवाइड करें जिससे वो हमारा जो ड्रम है वो गर्म हो, तो उसके लिए भी हमें ये सारे स्किल्ड ऑपरेटर चाहिए जो क्या करे इसमें मतलब गड़बड़ी ना हो। अगर इसमें से कुछ गड़बड़ होती है तो हमारा प्रोडक्ट ड्राई होने की जगह मतलब उसमें गड़बड़ी हो जाएगी, कभी कभी जल भी जाते हैं, ये सब चीज़ें होती रहती हैं। इसके बाद ये हमारा not suitable for solution of salt with less solubility, इनके लिए नहीं होता। तो आई होप आप लोगों को ये पूरी वीडियो समझ आ गई होगी। तो अगर आपको ये पूरी वीडियो अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स एक लाइक करके जाइए और कमेंट करके हमें बताइए, और नेक्स्ट वीडियो में हम आगे के दो dryer के बारे में डिस्कस करेंगे। तो मिलते हैं आपसे बहुत जल्द, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye. Notes आपको फ्रेंड डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, अगर नहीं मिलते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में हमको लिख सकते हैं। Bye bye.